तो स्वागत है आप सभी का स्पोर्ट्स तक में। और इंडिया की टीम अनाउंस हो चुकी है, हर किसी को इंतजार था कब आएगी कब आएगी टीम, और टीम आ गई। और टीम आई तो बहुत सारे फैंस के चेहरे पर मुस्कान भी लाई, क्योंकि Rohit Sharma और Virat Kohli इन दोनों का इंतजार था जिस किसी को भी, वो बड़ा खुश हुआ कि चलो Rohit Sharma Virat Kohli आ गए और अब टीम बड़ी अच्छी दिख रही है। लेकिन इस बीच जो टीम आई उसमें कई नाम ऐसे भी रहे जिसने शॉक किया एक तरीके से, जैसे कि संजू सैमसन, शायद आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होगे वहां पर, लेकिन संजू सैमसन का नाम आ गया। और इस बीच ज्यादातर लोगों को बुरा लगा कि Ishan Kishan कहाँ है वहां पर। अब सवाल यह है कि Ishan Kishan को क्यों बाहर कर दिया गया। अब आप कहेंगे कि Ishan Kishan अच्छा करते हैं तो उनको बैकअप बना दिया जाता है, Ishan Kishan को टीम में रखा जाता है लेकिन प्लेइंग इलेवन में नहीं। और Ishan Kishan जब थोड़ी बहुत भी कहीं गलती कर देते हैं या गलती नहीं भी करते हैं तो उनको सीधे बाहर कर दिया जाता है। तो Ishan Kishan का जवाब कौन देगा? Ishan Kishan क्यों इस टीम में शामिल नहीं है? और क्या मान लिया जाए कि Ishan Kishan का जो वर्ल्ड कप खेलने का सपना है 2024 में वो खत्म हो गया है? लेकिन इस बीच कई मुद्दे और हैं। अब मुद्दे ये हैं कि क्या किसी और विकेट कीपर की वाइल्ड कार्ड एंट्री हो सकती है वर्ल्ड कप टीम में? तो अब आप सोच रहे होंगे कि कौन सा वो विकेट कीपर होगा जो वाइल्ड कार्ड एंट्री मार जाएगा, इस बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो लोग सोच रहे हैं कि Ishan Kishan क्यों टीम से बाहर हैं, उनके तो आंकड़े बड़े अच्छे हैं, तो एक बार हमने सोचा कि चलो वो आंकड़े भी देख लिए जाएं Ishan Kishan के जो उन्होंने पिछले साल परफॉर्म करके दिखाए हैं, क्योंकि टी ट्वेंटी बहुत मौका नहीं मिला है। ईशान के साथ क्या होता है कि वो टीम में तो रहते हैं लेकिन खेलने के उतने मैच उनको नहीं मिलते हैं जितने मिलने चाहिए। तो पिछले साल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में Ishan Kishan ने 11 मैच खेले, 207 रन, 18.81 का औसत है, स्ट्राइक रेट 112.50 का और 250। अब आप उस हिसाब से कहेंगे कि स्टैट्स क्या कहते हैं, तो भाई स्टैट्स बहुत अच्छा तो नहीं कहते हैं, क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे कि सिर्फ 207 रन है और एवरेज है 18.81 का, 18.81। तो ये एवरेज बहुत अच्छा नहीं है, जबकि इनको तो ऊपर बैटिंग करने का मौका मिलता है। लेकिन उसके बावजूद आप एक तर्क देंगे कि जी वो तेज तरार वाली बैटिंग कर जाते हैं, उनका स्ट्राइक स्ट्राइक रेट बड़ा अच्छा होगा, तो स्ट्राइक रेट भी 112.50 का ही है। 250 लगाई है Ishan Kishan ने पिछले साल। तो अब यहाँ पर सारी चीज़ ये आ जाती है कि Ishan Kishan का अगर आप हाल फिलहाल का परफॉर्मेंस देखें, आपको कोई सीरीज याद आ रही हो तो वो इंडिया ऑस्ट्रेलिया सीरीज थी जहां उन्होंने लगातार 250 लगाई, एक मैच में वो जीरो पर आउट हो गए थे। उसके बाद से Ishan Kishan को मौका मिला नहीं, तो Ishan Kishan करे भी तो क्या करे, अच्छा परफॉर्म तो वो कर ही रहे थे, लेकिन आपने तो उन्हें टीम से बाहर ही कर दिया। तो Ishan Kishan के साथ क्या ज्यादती हो रही है, आप लोग जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि Ishan Kishan को ही क्यों हर बार बाहर कर दिया जाता है, कभी प्लेइंग 11 से तो कभी टीम से। दूसरा अब ये है सवाल कि क्या KL Rahul, जो आप चेहरा देख रहे हैं इधर, एक KL Rahul है एक Ishan Kishan है, क्या KL Rahul की वाइल्ड कार्ड एंट्री हो सकती है वर्ल्ड कप टीम में? क्योंकि बात यह है कि जो अब टीम आई है उस हिसाब से देखिए तो संजू सैमसन टीम में है, जितेश शर्मा टीम में है, तो उससे ये पता चलता है कि जी team india एक विकेट कीपर को फिनिशर के तौर पर देखना चाहती है, क्योंकि Ishan Kishan होते हैं तो वो एक ओपनर का भी विकल्प हो जाते हैं, Ishan Kishan टीम में होते हैं तो वो एक बैकअप ओपनर की भी जिम्मेदारी निभा सकते हैं, लेकिन संजू और जितेश तो नीचे भी खेल लेंगे। तो क्या KL Rahul ऐसे खिलाड़ी हो सकते हैं जो आपको नीचे खेलते हुए दिखाई दे दे वर्ल्ड कप में, ये एक बड़ा सवाल है। लेकिन फिर बात वही कि वाइल्ड कार्ड एंट्री होगी कैसे KL Rahul की, क्योंकि KL Rahul एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो अभी आपको 2023 में T20 टीम में दिखे नहीं, और KL Rahul जब आएंगे तो कैसे आएंगे? KL Rahul आईपीएल खेलेंगे और KL Rahul आईपीएल में ओपन करते हैं तो उनको कैसे जस्टिफाई किया जाएगा T20 में लाने के लिए। और इस बीच को इंडिया की T20 सीरीज भी नहीं है जिसमें KL Rahul को मौका मिले। तो KL Rahul की जो वाइल्ड कार्ड एंट्री के बारे में बात की जा रही है, चर्चा चल रही है, वो शायद मुश्किल हो सकती है। लेकिन फिर वही बात है कि इंडियन क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, और देखना होगा कि कैसे आगे टीम जाएगी हमारी, क्योंकि जो अभी ये अफगानिस्तान के अगेंस्ट टीम चुनी गई है, क्या पक्का किया जा सकता है कि इस टीम में से ऑलमोस्ट सारे खिलाड़ी वर्ल्ड कप में आपको खेलने को दिखाई देंगे, खेलते हुए दिखाई देंगे, ये कहना मुश्किल है। हालांकि रोहित विराट फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी यही है कि रोहित विराट अब खेलेंगे आपके T20 World Cup में, और शायद जिस तरीके से ये चीज़ें आगे बढ़ी और इंडियन क्रिकेट का भला भी इसी में है कि रोहित विराट जैसे खिलाड़ी मिले। और तमाम दिग्गजों का कहना है, हमने आपको सुनील गावस्कर सर का, इरफान पठान का बयान बताया कि वो मानते हैं कि नहीं, यूएई यूएसए में और वेस्ट इंडीज़ की कंडीशन में रोहित विराट का टीम में होना जरूरी है। तो रोहित विराट टीम में आ गए हैं और अब वो वर्ल्ड कप खेलने वाले हैं। तो आपका इस पूरे मामले पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। और साथ ही KL Rahul, Ishan Kishan, इन दोनों में से अगर किसी एक विकेट कीपर को सच में मौका मिलना चाहिए जो डिजर्व करता है T20 टीम में जगह, तो कौन होना चाहिए, वो भी अपनी राय दीजिए। और वीडियो पसंद आई हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी जरूर दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।